बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इस कोर्स का ख़ास मकसद इंग्लिश बोलचाल को आसान बनाना है, वो भी EnglishGrammar के ज़रिए। जैसा कि आप लोग हमारे इस कोर्स को लाइक कर रहे हैं और आप चाहते हैं कि हम मज़ीद इस कोर्स को आपके लिए कंटिन्यू करें, तो इसलिए आपके इंटरेस्ट को देखते हुए हम ये क्लास लेकर आए हैं। अगर आप हमारे इस चैनल पर न्यू हैं तो हमारे चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि आप हमारे साथ यूँ इंग्लिश सीखते रहें। मैं आपको ये बात हर एक वीडियो के स्टार्ट में ज़रूर बताती हूँ, वो ये कि आपने हर एक क्लास को आखिर तक देखना है। वो इसलिए कि हमने हर एक क्लास के आखिर में आपके लिए प्रैक्टिस रखी होती है जो कि आपके लिए अटैम्प्ट करना लाजमी होता है, और वो उस वक्त होगा जब आप हमारी क्लास को कंप्लीट देखेंगे। आपने आज की क्लास को भी लास्ट तक ज़रूर देखना है। चलें हम अपनी क्लास का बाकायदा आगाज़ करते हैं, लेकिन मैं चाहूँगी कि आपको इससे पहले ये पता होना चाहिए कि हमने प्रीवियस क्लास में आपको क्या सिखाया था। प्रीवियस क्लास में हमने आपको सिखाया था कि फ़िक्रा किसे कहते हैं, फ़िक्रात की कितनी किस्में हैं। आज की क्लास में हम आपको इन चारों वर्ड्स के बारे में, में सिखाने वाले हैं। ये वो हेल्पिंग वर्ब्स हैं जिनको हम अपनी डेली रूटीन में प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस में बहुत ज़्यादा इस्तेमाल कर रहे होते हैं, बोलते वक्त भी काफ़ी इस्तेमाल करते हैं और राइटिंग में भी इनको बहुत इस्तेमाल किया जाता है। इनको आप कैसे इस्तेमाल कर सकते हैं, कैसे आप इन चारों वर्ड्स को यूज़ करके मुख्तलिफ़ किस्म के सेंटेंसेस बना सकते हैं, आज के सबक में आपको ये सिखाने वाली हूँ। तो ये चार वर्ड्स हैं do, do not, does and does not. आगे मूव करते हैं। प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस को मुख्तलिफ सिचुएशन के बारे में बात करने के लिए यूज़ करते हैं। सबसे पहले आप अपनी हॉबीज़ के बारे में बात करना चाहते हैं, जैसा कि आपको क्या करना पसंद है। I like to read newspaper, मुझे न्यूज़पेपर पढ़ना पसंद है। इसके बाद आपको क्या पसंद है, क्या पसंद नहीं है। I like to eat apples, I don't like mangoes, मुझे मैंगोज़ पसंद नहीं है। इस तरह आप फैक्ट्स की बात करते हैं, फैक्ट्स के बारे में बात करना चाहते हैं, जैसे sun rises in the west, सूरज मशरक से निकलता है। इसी तरह आप अपनी हैबिट्स के बारे में बात करना चाहते हैं, जैसा कि मैं सुबह सवेरे उठती हूँ, I get up early in the morning, ठीक है। I offer prayers five times, पाँच वक्त की नमाज़ पढ़ना, ये भी आपकी हैबिट है। इसी तरह आप अपनी डिज़ायर के बारे में बात करना चाहते हैं, कोई आपकी ख्वाहिश है, जैसा कि I like to visit abroad, मैं बाहर जाना चाहती हूँ। और आपकी रेगुलर एक्टिविटीज़ हैं, जैसा कि आप सुबह सुबह उठते हैं, आप क्रिकेट खेलते हैं, ये आपकी रेगुलर एक्टिविटीज़ हैं, ठीक है। कोई भी आप काम करते हैं तो प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस का इस्तेमाल करते हैं। इरेगुलर एक्टिविटीज़ हैं जो कि आप डेली बेसिस पर नहीं करते, तो प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस को आप इन तमाम सिचुएशन में यूज़ कर सकते हैं और यूज़ करते हैं। जब प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस आपको समझ आ गया तो हेल्पिंग वर्ब जो मैं आपको सिखाने लगी हूँ वो मैं वो आप लोग आसानी से सीख जाएंगे।
हेल्पिंग वर्ब हम वन बाय वन डिस्कस करेंगे, बट इससे पहले आपको ये पता होना चाहिए, ये एग्जांपल्स देख लें, ठीक है। इससे प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस समझना और भी आसान हो जाएगा। We play cricket, हम क्रिकेट खेलते हैं। She dances well, वो अच्छा डांस करती है। He studies well, वो किताब पढ़ता है। अली ईट्स मील, अली खाना खाता है। He drinks water, वो पानी पीता है। ये है प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस। अगर आप मौजूदा वक्त के बारे में बात करना चाहते हैं तो आप प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस का इस्तेमाल करते हैं। अब आ जाते हैं हेल्पिंग वर्ब पे, डू पे। डू का इस्तेमाल आप कहाँ पे करते हैं? एक चीज़ अपने माइंड में रखें जो मैं आपको पहले बता चुकी हूँ, do, do not, does and does not, ये चारों वर्ड्स को हम हेल्पिंग वर्ब कहते हैं और इनको हम प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस में इस्तेमाल करते हैं। प्रेजेंट इंडेफिनिट इंडेफिनिट टेंस के बारे में आपको सिखा चुकी हूँ ऑलरेडी। इन चारों वर्ड्स को आप मौजूदा वक्त में ही इस्तेमाल करेंगे, मतलब आप इन्हें सिर्फ प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस में इस्तेमाल करेंगे, इसके अलावा और किसी भी टेंस में इस्तेमाल नहीं करेंगे। तो प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस के बारे में हमने आपको सिखा दिया, वो इसीलिए सिखाया कि इन चारों वर्ड्स को आपके लिए समझना आसान हो जाएगा, ठीक है। सबसे पहले डू के बारे में बात कर लेते हैं। डू का इस्तेमाल आप क्वेश्चन के लिए करते हैं। जब भी आप कोई सवाल करना चाहते हैं तो आप डू का इस्तेमाल करेंगे। एक रूल तो मैं आपके सामने काफ़ी दफ़ा अपनी वीडियोस में इस्तेमाल कर चुकी हूँ कि जब भी हम सवाल करते हैं तो सवाल करने के लिए जो फार्मूला इस्तेमाल करते हैं वो ये है कि हम हेल्पिंग वर्ब को हमेशा शुरू में लेकर आते हैं, ठीक है। सेंटेंस के अंदर जो हेल्पिंग वर्ब इस्तेमाल होगा इसको हम शुरू में लेकर आएंगे तो वो हमारे पास सवालिया फ़िक्रा बन जाएगा। तो डू को भी हम शुरू में लेकर आएंगे, ठीक है। सिंपल सा फार्मूला आप अपने माइंड में रखेंगे तब इनको समझना आपके लिए आसान हो जाएगा, ठीक है। और सवालिया और सवालिया फ़िक्रात भी बनाना आपके लिए आसान हो जाएगा। तो यहाँ पर डू को आपने शुरू में रखना है, लेकिन एक चीज़ आपको लाजमी पता होनी चाहिए कि डू के साथ आप कौन से सब्जेक्ट का इस्तेमाल करेंगे, क्योंकि हमारे पास प्लूरल भी हैं और सिंगुलर भी हैं। तो डू के साथ हम सब्जेक्ट का इस्तेमाल करेंगे वो ये हैं you, we, I and they. ये चारों सब्जेक्ट्स हैं जिनके साथ हम डू का इस्तेमाल करेंगे। ये भी आपने लाजमी सीख लेना है, ठीक है। डू के साथ इन चारों सब्जेक्ट के अलावा किसी और को यूज़ नहीं करेंगे। चलें एग्जांपल्स देख लेते हैं। Do you speak English, क्या तुम इंग्लिश बोलते हो? यहाँ पर डू हमने शुरू में लगा दिया। Do we write a letter, क्या हम ख़त लिखते हैं? Do we take tea, क्या हम चाय पीते हैं? Do I go to school, क्या मैं स्कूल जाता हूँ? सिंपल सा फार्मूला है, डू को आपने शुरू में लगाना है, इसके बाद आप सब्जेक्ट का इजाफा करेंगे। सबसे पहले डू आ गया, इसके बाद आप सब्जेक्ट लेकर आएंगे, ठीक है। सब्जेक्ट के बाद आप वर्ब लेकर आएंगे, वर्ब के बाद ऑब्जेक्ट का इजाफा करेंगे। तो ये सिंपल सा फार्मूला आपने अपने माइंड में रखना है, किस चीज़ का, सवालिया फ़िक्रे का।
इसके बाद हमारे पास है डू नॉट। अगर हम अकेले डू का इस्तेमाल करेंगे तो हम सवालिया फ़िक्रात के लिए करेंगे। अगर हम डू के साथ नॉट लगा देंगे तो ये मनफी बन जाएगा, मतलब नेगेटिव बन जाएगा, सिंपल है। तो हम नेगेटिव सेंटेंसेस बनाने बनाने के लिए प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस में इस्तेमाल करेंगे। ठीक है, मनफी फ़िक्रात बनाने के लिए हमारे पास क्या फार्मूला होता है? सब्जेक्ट को हम शुरू में लेकर आते हैं, इसके बाद डू नॉट, इसके बाद वर्ब और इसके बाद आपने ऑब्जेक्ट का इजाफा करना है। We do not eat meal, हम खाना नहीं खाते। I don't use this mobile, मैं मोबाइल यूज़ नहीं करता। They don't drink water, वो पानी नहीं पीते हैं। You do not work hard, तुम मेहनत नहीं करते हो। बस आपने इस फार्मूला को अपने माइंड में रखना है रखना है, बाकी सारा इजी है। इसके बाद आ जाते हैं डज। जैसा कि मैंने आपको बताया कि डू का इस्तेमाल मुख्तलिफ़ सब्जेक्ट के साथ करते हैं, इसी तरह डज का इस्तेमाल भी मुख्तलिफ़ सब्जेक्ट के साथ करते हैं। दोनों में एक चीज़ कॉमन है, डू का इस्तेमाल भी हम सवालिया फ़िक्रात में करते हैं और डज का इस्तेमाल भी हम सवालिया फ़िक्रात के साथ करते हैं। ठीक है, अभी डज की बात कर रही हूँ तो अकेला डज हम सवालिया फ़िक्रात के साथ ही इस्तेमाल करेंगे। सब्जेक्ट इसके साथ कौन कौन से यूज़ होंगे? He, she, it, this and that. तो ये हमारे पास फाइव वर्ड्स हैं जिन जिनके साथ हम डज का इस्तेमाल करते हैं। ठीक है, सवालिया फ़िक्रात बनाने के लिए एग्जाम्पल देख लेते हैं, मज़ीद फिर आपको समझ आ जाएगा। Does Ahmed speak French? क्या अहमद फ्रांसीसी बोलता है? डज शुरू में आ गया, इसके बाद सब्जेक्ट, फिर वर्ब और लास्ट में ऑब्जेक्ट। ठीक है, फार्मूला सब में सेम रहेगा। डज इट रेन? क्या बारिश होती है? यहाँ पर इट का इजाफा कर रहे हैं क्योंकि रेन हमारे पास जानदार चीज़ नहीं है। Does she like chocolate? क्या वो चॉकलेट पसंद करती है? Does he eat meal? क्या वो खाना खाते हैं? क्या वो खाना खाता है? एक चीज़ आपने याद रखनी है कि सवालिया फ़िक्रात की अलामत क्या होती है। उर्दू और इंग्लिश के जो फ़िक्रात होते हैं इनके आखिर में आपको क्वेश्चन मार्क नज़र आएगा। अगर आप क्वेश्चन मार्क नहीं लगाएंगे तो आपका सेंटेंस बिल्कुल गलत होगा, ये बात याद रखिएगा। ये वाली अलामत आपने उर्दू और इंग्लिश के फ़िक्रात में फ़िक्रात में ऐड करनी है। आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर एक और इम्पॉर्टेंट चीज़ आपने अपने माइंड में रखनी है। अगर हम डज का इस्तेमाल प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस में नहीं कर रहे तो इस सिचुएशन में हम क्या करेंगे? बड़ा ही सिंपल सा तरीका है और बहुत सारे स्टूडेंट्स इस सिचुएशन में कंफ्यूज हो जाते हैं। ठीक है, वो डज का इस्तेमाल तो नहीं करते लेकिन इन्हें ये नहीं पता होता कि हमने वर्ब के आखिर में क्या चीज़ ऐड करनी है। याद रखिएगा कि अगर आप डज का इजाफ़ा नहीं करेंगे तो आप वर्ब के आखिर में एस या ई एस का इजाफ़ा करेंगे। ठीक है, बहुत सारे स्टूडेंट्स इसमें मिस्टेक्स कर जाते हैं। वो वर्ब के आखिर में एस या ई एस का इजाफ़ा नहीं करते तो पॉजिटिव सेंटेंस बनाएंगे हम <clears throat> तो पॉजिटिव सेंटेंस में याद रखिएगा कि ये वाला फार्मूला सिर्फ और सिर्फ पॉजिटिव सेंटेंसेस में होगा कि वर्ब के आखिर में हम एस या ई एस का इजाफा करेंगे, ठीक है। <clears throat> इस सिचुएशन में जो हम वर्ब का इस्तेमाल करेंगे वो ये वाले हैं, he, she and it. Examples देख लेते हैं, इससे आपको क्लियर हो जाएगा, ठीक है। He catches the ball, वो गेंद पकड़ता है। यहाँ पर मैंने ये नहीं कहा कि ही कैच द बॉल। जब आप थर्ड पर्सन के बारे में बात कर रहे होते हैं तो सिंगुलर थर्ड थर्ड पर्सन, तो हमने एस आई एस का एस या आई एस का इजाफा लाजमी करना है, ठीक है, वर्ब के आखिर में। यहाँ पर मैंने कैच नहीं, यहाँ पर मैंने कैच नहीं बोला, ठीक है, बल्कि he catches the ball. Does का इस्तेमाल भी हम नहीं करें, ठीक है, ये ये आपने याद रखिएगा, रखना है। <clears throat> She speaks English, वो इंग्लिश बोलती है। अगर आप यहाँ पर एस का इजाफा नहीं करते तो ये बहुत बड़ी गलती है। जब आप थर्ड पर्सन की बात कर रहे हैं और आप डज का इस्तेमाल भी नहीं कर रहे, ठीक है, आप आप पॉजिटिव सेंटेंस बना रहे हैं तो आपने हर हाल में एस का इजाफा लाजमी करना है। She speaks English, वो स्कूल वो स्कूल जाता है, he goes to school. आपने यहाँ पर ये नहीं कहना कि ही गो टू स्कूल, इस तरह सेंटेंस गलत हो जाएगा। इसी इसी तरह it runs fast, वो तेज़ भागती है। बस सिंपल सा फार्मूला अपने माइंड में रखना है कि जब हम डज का इस्तेमाल नहीं करेंगे, पॉजिटिव सेंटेंसेस बनाना चाहते हैं, तो वर्ब के आखिर में क्या लगाना है, एस या ई एस का इजाफा करना है। बस ये सिंपल सा फार्मूला अपने अपने माइंड में रखेंगे तो आपके लिए सेंटेंसेस बनाना आसान हो जाएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। जैसा कि मैंने आपको बताया था कि हम अगर डू का इस्तेमाल करेंगे तो हम सवालिया फ़िक्रात बनाएंगे। अगर हम डू के साथ नॉट लगा देंगे तो हमारे पास डू नॉट बन जाएगा, तो हम नेगेटिव सेंटेंसेस बनाएंगे। इसी तरह डज के साथ नॉट का इजाफा करेंगे तो ये हमारे पास डज नॉट बन जाएगा। डज नॉट नेगेटिव सेंटेंस है, ठीक है, नेगेटिव सेंटेंसेस बनाने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। और ये वो तमाम सब्जेक्ट्स हैं जिनको हम डज नॉट के साथ इस्तेमाल करेंगे। कौन कौन से? He, she, it, this and that. She doesn't speak English, वो इंग्लिश नहीं बोलती। He doesn't take tea, वो चाय नहीं पीता। She doesn't travel, वो सफ़र नहीं करती। It doesn't rain here, यहाँ बारिश नहीं होती। आप इन पांचों सब्जेक्ट्स को यूज़ करके डज नॉट के साथ सेंटेंसेस बना सकते हैं, यानी डज के साथ आप नॉट तब इस्तेमाल करते हैं जब नेगेटिव सेंटेंसेस बनाना चाहते हैं। अब जबकि हमारी लेसन को आप अच्छे तरीके से देख चुके हैं, ठीक है, तो लास्ट में हमने आपके लिए प्रैक्टिस रखी है, आपने इस प्रैक्टिस को अच्छे से अटैम्प्ट करना है।
ये सेंटेंसेस चारों वर्ड से रिलेटेड है। Do do not doesn't doesn't does not ठीक है। अगर आपको इसको आप अच्छे से अटैम्प्ट कर लेते हैं तो हमें यकीन हो जाएगा कि आपने हमारे लेसन को अच्छे तरीके से सीख लिया है। इसी के साथ हमारी, हमारे लेसन का एंड होता है। अब मुलाकात होती है नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। अल्लाह हाफिज़।